हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल दा नेक्स्ट लेवल में दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके लिए महत्पुर्ण हिंदी के प्रश्ण लेके आए हैं वो भी नौ टॉपिक से ये नौ टॉपिक से जुड़े हुए प्रश्ण है जिनके एक्जाम में आने की बहुत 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 ज़्यादा संभावना है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर भी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में सेयर कर दें ताकि वो भी इस वीडियो का फाइदा उठा सके दोस्तों शुरू करते हैं और साथ ही दोस्तों वीडियो को share जरूर करें क्योंकि आपके दोरा से वीडियो share बहुत कम हो रहा है आप जितना ज़्यादा share करेंगे आपको ही उतना फाइदा होगा क्योंकि sharing is caring और ऐसा कहा भी जाता है कि ग्यान को आप जितना बाटिए आपका ग्यान उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा तो इस वीडियो को बाटिए ताकि आपका भी ग्यान बहुत ज़्यादा बढ़े तो चलिए question answer शुरू करते हैं पहले ही की तरह हमेंने इसे MCQ में बनाया है ताकि आप भी साथ साथ कमेंट करते चले तो चलिए question answer शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा पहला question क्या है तो पहला question है कि अल्प संख्यक का विलोम क्या है option है क्या होगा सही answer आपको कमेंट करके बताना है A. अती संख्यक B. बहु संख्यक C. महा संख्यक या D. बाहुली में से जो हमारा सही answer है वो है option number B. बहु संख्यक आगे देखते हैं अगला question कि अभी साथ का विलोम क्या होगा अभी साथ का विलोम क्या होगा option है आपके सामने प्रतिवाद, प्रवाद, आसिरवाद या फिर वर्दान इसमें से जो हमारा सही answer है जो अभी साथ का सही विलोम है वो है वर्दान अभी साथ का वर्दान आसिरवाद नहीं होगा अगर आप आसिरवाद में कन्फ्यूज हो रहे हैं तो आसिरवाद गलत है देखते हैं हम आगे अपना अगला question कि इक्छा का विलोम क्या है अप्सन है यहाँ पे अनिक्छा, कामना आकांचा और अपेक्छा क्या होगा सही answer जल्दी से आप comment करें इक्छा का विलोम क्या होगा तो यहाँ पर अगर हम इक्छा के विलोम सब्द की बात करें तो इक्छा का सही विलोम हो जाएगा option नमर ए अनिक्छा देखते हैं आगे हम अगला प्रश्न अगला प्रश्न यहाँ पर आपको वर्तनी सुद्ध करने से है क्योंकि वर्तनी से related भी तीन questions आपके exam में पूछे जाते हैं अभी तक पूछे तो गए ही है हर shift में अभी तक जितने भी exam हुए हैं तो इसलिए तीन questions आपके सामने वर्तनी से मैं ले करके आया हूँ तो question आपके सामने दिया हुआ है कि संग्रहित क्या होगा सही सब्द इसमें से आपको चुनना है A वाला, B वाला, C वाला या फिर D वाला क्या होगा सही answer आप जल्दी से A, B, C, D करके comment कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम सही answer की बात करें सुद्ध वर्तनी वाले सब्द की बात करें तो यहाँ पर सही answer हो जायेगा option number B जो की सही है संग्रहित आगे देखते हैं अगला परश्ण हम की यहाँ पर सुद्ध सब्ध फिर से आपको चुनना है तो यहाँ पर निस्कपट में सुद्ध क्या है यह आपको बताना है तो कौन सा निस्कपट सही है जल्दी से आप कमेंट करके बताएं A, B, C या फिर D क्या होगा सही answer यह आपको कमेंट करना है तो यहाँ पर अगर हम सुद्ध वर्तनी वाले सब्ध की बात करें सही सब्ध की बात करें तो option number A जो है यह correct वर्तनी वाला सब्ध है आगे देखते हैं कि वर्तनी फिर से सुद्ध करना है पुनरविचार का वर्तनी फिर से आपको सुद्ध चुनना है पुनरविचार पुनर विचार में कौन सा वरतनी सुद्ध है option आपके सामने है A, B, C, D में जो भी सही आंसर हो आप कमेंट कर दें तो क्या होगा सही आंसर जल्दी से आप चुने, सेलेक्ट करें तो यहाँ पर अगर हम सही आंसर की बात करें सही सुद्ध वरतनी वाले सब्द की बात करें तो option नमर यहाँ पर जो है A, A जो है यह सही वरतनी वाला सब्द है पुनर विचार, देखते हैं आगे हम अगला question, अब यहाँ पर आपको मोहावरे और लोकोक्तियों से question दिये हुए है तो question है नाच ना जाने अंगन तेड़ा लोकोक्ति का अर्थ क्या है option है तेड़े अंगल में कुसल वेकती ही नाच सकता है तेड़े लोग नाचना नहीं जानते, अपनी अकुसलता का दोस्ट दूसरों के दूसरों पर डालना या तेड़ा आंगन भला नाचना क्या जाने क्या होगा सही अर्थ इसका आप जल्दी से कमेंट करें A, B, C, D में जो भी आपको उचित अर्थ जान परता है आप कमेंट कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम सही अंसर की बात करें तो C नंबर जो है फूक फूक कर पीता है क्या होगा इसका अर्थ सही अर्थ option आपके सामने है कि एक बार धोखा खाने वाला अधिक सावधान हो जाता है बार बार धोखा खाने वाला एक बार धोखा खाने वाला दुबारा धोखा नहीं खाता एक बार मिले कश्ट को वेक्ति कभी नहीं भूलता या एस्वरी में रहने वाला वेक्ति गरीबी में भी ठाठ में ठाठ से रहता है क्या होगा सही अर्थ दूद का जला छाच भी फुक फुक कर पीता है का जल्दी से आप कमेंट करके बताएं काफी आसान और life to life connected questions है ये तो जल्दी से आप कमेंट करके बता दें तो यहाँ पर अगर हम सही अर्थ की बात करें तो option number A जो है ये सही अर्थ बता रहा है एक बार धोखा खाने वाला वेक्ति अधिक सावधान हो जाता है चलिए आगे देखते हैं अगला हम हमारा ninth number question है कि तबले की बला बंदर के सिर क्या होगा इस लोकोक्ति का उचित अर्थ किसी की सिकायत दूसरे से करना एक दूसरे से लड़वाना किसी का अपराध दूसरे के सिर या अपना दोस दूसरे के सिर मढ़ना क्या होगा सही आंसर इसका जल्दी से आप comment करके बता दे A, B, C और D में उचित अर्थ क्या है तबले की बला बंदर के सिर लोकोक्ति का ये आपको बताना है तो जल्दी से आप बता सकते हैं तो यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा option number C में किसी के अपराद दूसरे के सिर किसी के अपराद दूसरे के सिर जो है ये तबले की बला बंदर के सिर लोकोक्ति का उचित अर्थ है आगे देखते हैं हम मित्र का प्रयावाची सब्द कौन सा है मित्र का प्रयावाची सब्द कौन सा है option है सहपाठी सहचर, सहोदर या फिर सखा मित्र का प्रयावाची सब्द कौन सा है जल्दी से आप कमेंट करें सहपाथी, सहचर, सहोदर या फिर सखा क्या होगा सही आंसर आप फटाफट कमेंट कर सकते हैं तो यहाँ पर अगर हम प्रयावाची सब्द की बात करते हैं उचित परियावाची सब्द की तो मित्र का उचित परियावाची सब्द हो जाएगा option number D सखा सखा जो है मित्र का परियावाची सब्द होता है आगे देखते हैं हम भवरा भवरा का उचित परियावाची सब्द क्या होगा option है यहाँ पे रसाल मधुप, सौरब या मुकूर क्या होगा भवरा का उचित परियावाची सब्द आपको कमेंट करके बताना है A, B, C और D में भवरा का उचित परियावाची सब्द क्या होगा ये आप कमेंट करें तो भौरा का उचित प्रयावाची सब्द यहाँ पे हो जाएगा option नमर B, मधुप option नमर B, मधुप भौरा का और भी अर्थ होता है, अली होता है, भ्रमर होता है, बहुत सारे इसके अर्थ होते तो प्रयावाची सब्द आप जरूर से जरूर याद करें अगला है बादल का प्रयावाची सब्द क्या है, बादल का प्रयावाची सब्द क्या है option है जलज, जलधी, रसभर, जलभर या नीरज क्या होगा सही अंसर बादल के प्रयावाची सब्द का, तो क्या होगा जलधी से आप कमेंट करें A. जलज, B. जलधी, C. जलभर या D. नीरज सही अंसर प्रयावाची सब्द में क्या होगा आपको कमेंट करना है तो बादल के सही प्रयावाची सब्द की बात करें तो जलभर उचित प्रयावाची सब्द है बादल के लिए चले देखते हैं आगे हम अपना अगला question यहाँ पे द्यूत और दूत दूत और द्यूत दो सब्द दिये हुए हैं दो युगमक सब्द हैं इसमें से दोनों का आपको अर्थ बताना है क्या होगा इन दोनों का अर्थ आपको कमेंट करना है option है जासूस और क्रीडा परतिनिधी और जुआ क्रीडा और परतिनिधी राजदूत और कंजूस क्या होगा सही आंसर यह आप कमेंट करेंगे A, B, C और D में सही आंसर क्या होगा तो अगर हम दूत और दूत और दूत के सही आंसर की बात करें तो दूत का अर्थ होता है परतिनीधी और दूत का अर्थ होता है जुआ यानि कि ये दोनों हमें option नमर B में दिख रहा है तो यही हमारा सही answer हो जाएगा आगे देखते हैं अगला question हम कि बहू और बहू बहू और बहू का अर्थ क्या होगा इन दोनों same जैसे दिखने वाले word हैं तो क्या होगा इसका सही अर्थ ये आपको बताना है तो बहू और बहू का सही अर्थ option नमर A में है बहुत और वधू तो B में है वधू और बहुत C में है निर्थ और बहूद और D में है इनमे से कोई नहीं क्या होगा सही answer आप comment करें तो सही अर्थ की अगर हम बात करें यहाँ पे तो सही अर्थ हो जाएगा A नमर बहुत और बधू बहुत और बधू जो है वो सही answer हो जाएगा देखते हैं अगला question हम question नमर 15 question number 15 है बद्ध और वृद्ध सब्ध युगमक का अर्थ क्या है बद्ध और वृद्ध सब्ध युगमक का अर्थ क्या है option है गायल बुढ़ा बंधा हुआ और बुढ़ा अधेर और बुढ़ा और युवा और बुढ़ा क्या होगा इसका सही answer आप comment करें यहाँ पर एक बात तो option से देखी गई कि दूसरा वाला जो वृद्ध है इसका अर्थ बुढ़ा ही है लेकिन पहले वाले का अर्थ क्या है यह आपको comment करके बताना है तो यहाँ पर जो बद्ध है यहाँ पर जो बद्ध है इसका सही अर्थ होता है बंधा हुआ तो option number B जो है वो सही आंसर हमारा हो जाएगा चले देखते हैं आगे हम अगला प्रश्ण next है यहाँ पर कि तुमने यहाँ पर आप चार अलग-अलग वाक्य देख रहे हैं और इसमें से सिर्फ एक सुद्ध है बागी तीन असुद्ध है तो कौन सा वो सुद्ध सब्ध है कौन सा वो सुद्ध वाक्य है यह आपको ढूणना है option है तुमने कह दिया कि आप अब सोजाओ आप अब जाओ दूसरा है उधार तो तेरा होगा नहीं इस हाल से तीसरा है अब तो तुमको जाना ही पड़ेगा और चौथा है उसका दुर्भाग वास्तव में बहुत बुरा है क्या होगा सही आंसर सही सुद्ध वाक्य यह आप कमेंट करके बताएंगे जल्दी से कमेंट करें क्योंकि यह चार अलग-अलग परकार के वाक्य है तो इसमें ढूनना थोड़ा कठिन हो जाता है तो यहां पर अगर हम उचित आंसर की बात करें सुद्ध वाक्य की बात करें तो सुद्ध वाक्य हो जाएगा अब तुमको जाना ही पड़ेगा यानि की C जो है यह गलत है बाकी A, B और D यह गलत स्वाक्य है आगे देखतें अगला क्वेस्चन है अब नॉर्मल सा क्वेस्चन है यह कि पिछले सोमवार को इस्कूल बंद है पिछले सोमवार को इस्कूल बंद रहेगा पिछले सोमवार को इस्कूल बंद होना है या पिछले सोमवार को इस्कूल बंद था क्या होगा सही आंसर, सही सुधवाक्य ये आप कमेंट करें A, B, C, या फिर D चारों में से सुधवाक्य कौन सा होगा ये आपको कमेंट करना है तो यहाँ पर अगर हम बात करें सुद्ध आंसर की सही आंसर की तो D नमर जो है वो सही है क्योंकि पिछला जो है यह पास्ट टेंस बता रहा है और इसलिए वहाँ पे था का हम यूज करेंगे बाकी है रहेगा और है यह present और future को sense दे रहे हैं आगे देखते हैं हम फिर से एक असुद्ध वाक्यों की स्रिंखला दी हुई है जिसमें तीन असुद्ध एक सुद्ध है तो बच्चों को पहला में दिया हुआ है कि फल बच्चों को काट कर खिलाओ दूसरा है बच्चे को काट कर फल खिलाओ तिसरा है बच्चे को फल काट कर खिलाओ और चौथा है काट कर फल बच्चे को खिलाओ इसमें से सुद्ध वाक्य क्या है कौन सा वाक्य सुद्ध रूप में है ये आप कमेंट करके बताएंगे A, B, C और D में सुद्ध वाक्य वाला सब्द कौन सा है तो यह आप जल्दी से कमेंट करें A, B, C या फिर D तो यहाँ पर सही आंसर हो जायेगा option number C बच्चे को फल काट कर खिलाओ सही अर्थ वाला और सही सुध रूप वाला वाक्य है आगे देखते हैं हम अगला question यहाँ पर strilling से question पुछा गया है वहाँ पर चार option आपको दे रखे हैं और सही link का आपको चयन करना है तो कौन सा सब्द strilling है यह आपको बताना है option है seal, sak, sahad या फिर सराब seal, sak, sahad या फिर सराब कौन सा सब्द strilling है यह आपको चूनना है इन में से तो क्या है सही स्ट्रिलिंग सराब सहद सक और सील में से तो यह आप कमेंट करें A, B, C या फिर D तो अगर हम सही स्ट्रिलिंग सब्द की बात करें तो सराब जो है सराब जो है यह स्ट्रिलिंग है यह स्ट्रिलिंग है और बाकी सब पुलिंग है चले देखते हैं अगला question हमकी what's what's सब्द क्या है option है strilling, pulling, उभाइलिंग या उप्युक्त सभी क्या होगा सही answer आप comment करेंगे a strilling, b pulling, c उभाइलिंग और d उप्युक्त सभी अगर a है तो aaa करके आप comment कर सकते हैं b है तो bbb करके c है तो ccc करके और d है तो d d d करके आप comment कर सकते हैं तो what's जो है एक pulling सब्द है चले देखते हैं आगे हम अगला question कि निम्न में से strilling कौन है, कौन strilling है गंगा है, यमना है, सरुसती है या सभी है, गंगा है यमना है, या सरुसती है या सभी है, क्या होगा आपका सही आंसर आप जल्दी से comment करें a, b, c, d a गंगा, b, यमना, c, सरुसती या d सभी, क्या होगा सही आंसर, तो यहाँ पर जो strilling है वो है ये सभी, क्योंकि गंगा, यमना और सरुसती जो है वो सभी नदियां है और नदियों के नाम हमेशा strilling रखे गए है, भारत में सभी नदियों को माता का दरजा दिया गया है सिर्फ एक ही ऐसी नदी है जिसे हम pulling मानते हैं पुरुस मानते हैं, कौन सी वो नदी है अगर आपको पता है, तो आप मुझे comment करें, नहीं तो मैं आपको बताता हूँ, तो जल्दी से अगर आपको पता है कि कौन सी एक नदी है जो पुरुस है, pulling है तो आप जल्दी से comment करें, और नहीं पता है तो मैं आपको बता ही रहा हूँ तो I hope अगर आपको पता है, तो आप comment करेंगे तो मैं आपको सीधे आंसर बता जिता हूँ वो एक नदी है, ब्रहम पुत्र ब्रहम पुत्र नदी को क्या माना गया है इस नदी को हम पुत्र ये पुत्र जिस नाम ही है यहाँ पे ब्रहम पुत्र ब्रहमा का ये पुत्र है ये ब्रह्मा का पुत्र माना जाता है इसलिए ये फुलिंग है बाकी जितनी भी नदियां है वो सभी के सभी नदियां स्ट्रिलिंग मानी जाती है अगला है कि निम्न में से कौन सा पद संधी नहीं है संधी नहीं है क्या होगा कौन सा संधी पद नहीं है यानि कि कौन सा संधी से नहीं बना है तो जल्दी से आप कमेंट करें A, B, C और D में क्वेस्चन काफी इंपॉर्टन है आपके एक्जाम में बहुत इंपॉर्टन ये बन सकता है तो सही आंसर हो जाएगा option number D कामिनी कामिनी जो है वो संधी से नहीं बना है बाकी तीन संधी से बने हुए अगला कोशन है गई जोर अक गई जोर अक सब्द की संधी करने पर सब्द होगा कौन सा गई जोर अक सब्द की संधी करने पर कौन सा सब्द बनेगा गैक, गायक, गैयक या गैक क्या होगा, सही आंसर आप जल्दी से comment करके बताएंगे A, B, C या फिर D आपका जो सही आंसर आप अठाक से comment कर दें तो यहाँ पर अगर हम सही आंसर की बात करें सुद्ध आंसर की बात करें तो option नमर B जो है गायक ये सही है गई जोर अक गायक हो जाता है देखते हैं हम 24th कि देवो पम सब्द का सही संधी विछेद क्या है? आपको देवो जोर पम, देवा जोर ओपम, देव जोर उपम या देवः जोर उपम क्या होगा सही अंसर आप कमेंट करके बताएंगे A, B, C या फिर D तो यहाँ पर अगर हम उचित आंसर की बात करें, सही आंसर की बात करें तो जो सही आंसर जान पड़ता है ये सही आंसर है option नमर D देवा जोर ओपम, देवो पम I hope आपको क्लियर हुआ होगा और आज का आखरी question हम देख लेते हैं कि नम्ल में से कौन सा तत्सम सब्द है option है दुख क्या होगा सही आंसर ये आप कमेंट करेंगे दुख तो अलग परकार से लिखे हुए हैं और दुख ये भासा कि उत्पत्ती के अलहार पे सब्दों को बाटा गया है तत्सम तत्भाव, देशज और विदेशज तो तत्सम सब्द कौन है यहाँ पर यह आपको बताना है मैंने पिछले क्लास में ही आपको सभी के अलग-अलग डिफरेंसेज बताएं थे कौन सा सब्द तत्सम होता है, कौन सा सब्द तत्भाव होता है तो आई होप आपको पता होगा और सही आंसर भी आपको पता होगा क्योंकि सही आंसर यहाँ पर है, option number A, दुख तो दोस्तो यह थे total 25 question, आपके कितने marks बन रहे हैं यह आप comment करके मुझे end में जरूर बताएं क्योंकि यह check करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी तैयारी आपके exam में ज़्यादा समय बचा नहीं है तो आपकी तैयारी अच्छी है या नहीं, इसलिए हम practice sets लेकर आ रहे हैं माकी GK के भी practice set आपको मिलते हैं, maths के भी हमने शुरू करे हैं, reasoning के भी आपको मिल रहे हैं तो इन सभी को आप अच्छे से prepare करें, अपने सभी दोस्तों में share करें अपने दोस्तों के साथ marks को compare करें, कि उनके कितने आ रहे हैं, आपके कितने आ रहे हैं सेयर जब आप करेंगे तो वो देखेंगे और फिर आप उनसे पूछे हैं कि आपका कितना माक्स आया है या फिर इस सेट में आपका कितना माक्स बना है तो उससे आप अपनी तैयारी को आँख पाएंगे और मार्केट में क्या चल रहा है यानि कि दूसरे लोग किस लेवल पे हैं ये भी आपको समझ भाएगा क्योंकि खुद अकेले अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको दूसरे के बारे में पता नहीं चलेगा और वो भी जानकारी दखना जरूरी है क्योंकि एक्जाम में जो कटफ बनेगा वो दूसरे से आपकी परतिसपरधा को देखते हुए बनेगा अगर अगला आपसे ज़्यादा तेज है तो हो सकता है की उसके मार्कस जादा आया और वो कटफ बना ले इसलिए अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेयर भी कर दें और उनके भी मार्कस जाचे की उनके कितने मार्कस बन रहे है तो ये वीडियो आपके लिए इसलिए बहुत ज़यादा इम्पॉटेंट है और साथी साथ अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल वाली घंटी को दबा लें साथी साथ अगर कितने माक्स बन रही है कमेंट करके जरूर बताएं तो इस वीडियो में इतना ही आज के लिए इस वीडियो के बाद इस वीडियो के लिए अलविदा अब मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अलविदा जय हिंद जय भारत वंदे मातरम